मानिप्रदान मंत्री जी के सयोग से आशिरवाद से मंत्यावे ने जो अधिक प्रयास किये है उसके फलस रूप आने वड़े दिनों में अवेदा को अधिक से अधिक देशों में मानिता प्राप्त होगी जिससे भारत का भी पूरे विश्यों में सन्मान बढ़ेगा मैं मान्दी प्रदान मंत्री जी का हार्दी आवार गत्त करता हूं कि आपने इस मंच को गवर्वामनित किया है मैं राजयस्तान के राजयपाल गुजरात के राजयपाल गुजरात के मुख्यमंत्री इन सभी को धन्यवाद देता हूं कि आपने आपने आशिरोशन से राजयस्तान तदा गुजरात के दोनों सस्ताओं का और पुरे आरुवेद प्रेमियों का उज्जा बढ़ाया है मैं सभी को एक बार पुनह साधुआ देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जय आरुवेदा जय धन्हुनतरी जय भारत नमश्का नमश्का अत्यन्त कारगर है आयू सुपचार से कोवीड के लेक्षनों की गंभीता कम करने भी मदद मिलती है जिससे अस्पताल में रहने के जरूद कम पड़ती है तता कोवीड के दूस प्रवावों से निजात पाने की प्रकियार में तेजी आती है आईए अब हम कोवीड 19 के संब्ध में आयू सुपचार से संब्धित वज्जानिक अधियन के बारे में एक लगू फिल्म देखें माननी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के दिक्त दर्शन में आयूश मंत्राले ने कोवीड 19 रिसर्च के शेतर में कई महत्पूर कदम उठाए कोवीड 19 के इस लड़ाई में सहयोग के लिए आयूश मंत्राले ने 7,99,000 आयूश चिक्तिकों की मदद से आम आदमे की रोग प्रतिरोदक्षमता को बढ़ाने का प्रयास किया इस कठिन समय में आयूश मंत्राले द्वारा जारी किये गए सेल्फ केर अडवाईजरी, गाइडलाइन्स फॉर प्रेकिशनर्स और नैशनल क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल, एवं पोस्ट कोवीड मैनेजमेंट गाइडलाइन्स बेस्ट ऑन आयूवेदा एंड हुआ है, इस एप के बाध हम से कुल एक करोड़ सैतालीस लाख से ज्यादा लोगों की प्रतिक्रिया मिली है, इनमें से पच्चासी दशमलाव एक फीसदी प्रतिभागियों ने की सूचना दी है, जो जन सामान में आयूश बंदतियों की स्विकारिता को प्रतिबिम्बित करती है, भारत में कोरोना के खिलाप लड़ाई जनता के साथ मिलकर शासन प्रशासन लड़ रहा है, इस समय दुनिया भर में भारत के आधरुएद और योग के महत को भी लोग बड़े विशिष्ट भाव से देख रहे हैं, हम अपने देश की अच्छी बातों को एविडें भारत की युवा पीड़ी को अब इस चुनवती को स्विकार करना होगा, जैसे विश्व ने योग को सहस्विकार किया है, वैसे ही हजारों वर्शों पुराने हमारे आईरुएद के सिध्धानतों को भी विश्व अवश्य स्विकार करेगा COVID-19 के प्रवंधन में वैज्ञानिक अनुसंधान द्वारा आयूश की भूमिका को अंतुराश्टी स्थर पर सिध्ध करने के लिए ICMR, AIMS, DBT, CSIR जैसे अनुसंधान संस्थानों की सहभागिता से एक टास्क फोर्स का गठन किया गया इसी आधार पर चार अलग-अलग रसायन और शतियों यथा अश्व गंधा, यश्टी मुधू, गुडची, पिपिली और एक पॉली हर्बल फॉर्मिलेशन का रेंटिमाइजड कंट्रोल क्लीनिकल ट्राइल्स बड़े स्तर पर किया गया है आयूश के अंतरगत, विभिन्य प्रतिष्टित संस्थान के 112 केंद्रों में कुल 84 अनुसंधान पर इजनाय प्रगती पर हैं होमियोपेति दवा और सिनिकम एल्बम 30C, सिध्ध पारम परिपद्धती वर्नित और शेती कबसूर कुड़िनीर एवं युनानी दवाओं पर भी प्रफिलैक्टिक अनुसंधान प्रगती पर हैं आयुरवेद के प्रतिरोधात्मक एवं प्रुट्साहक स्वास सेवाओं का विस्तार करने के लिए IPGTRNA, जामनगर और गुजराज सरकार द्वरा धनवंतरी रत योजना की सेवाएं शुरू की गई हैं इसी करम में अखिल भारती आयुरवेद संस्थान ने दिल्ली द्वरा 80,000 दिल्ली पुलिस कर्मिकों के लिए आयुरक्षा कारिकरम का क्रियान किया जा रहा है जिसमें उनके व्याधिक्षमत्व को बढ़ाने के लिए आयुरक्षा किट प्रदान की जा रही है शुरुवाती नतीजों के बताविक दिल्ली पुलिस कर्मियों में कोविड-19 की घटनाए और मृत्यूदर में काफी कमी दर्श की गई है मंत्राले के अंदरगत राश्टी संस्थान जैसे IPGTR और एजामनगर और अखिल भारती आयुर्वेद संस्थान नई दिल्ली आदी में कोविड-19 हेल्थ सेंटर की स्थापना की गई एक ऐसे मुश्किल वक्त में जब दुनिया की बड़ी-बड़ी ताकतों ने खुटने टेक दिये भारत कोविड के खिलाफ लडाई में दूसरे देशों के सामने नजीर बन कर खड़ा रहा आयूश मंत्राले आयुरवेद के प्राचीन तरीकों को वैज्यानिक कसोटी पर सिद्ध करने के लिए कटिवद्ध है उतिन दूर नहीं जब बूरा विश्व आयुरवेद के वैज्यानिक आधार को जान लेगा और अंतराश्टी स्थर पर प्राध्मिक स्वास सिवाओं में आयुर्वीद समन्मित हो जाएगा तन्यवाद यह हमारा सोबाग्य है कि आज राजिस्तान के मानी मुख्य मंत्री स्री अशोग गेलोजी हमारे साथ है इस सवसर पर अपने विजार साजा करने के लिए मैं आपको अमत्रित करता हूँ डाक्टर जंदर डाक्टर टेडोज जी गुजात्र मुख्य मंत्री श्री विजय रुपाने जी एना ये जैपुरी निदेश सक्षनीव शर्माजी ज्यामनगर स्नस्तान के डायक्टर साहब तमाम पजाजी करिगन मिले खुछी है कि आज इतना ज्यामनगर को इंशिर अब लेश्तन इंपॉर्टेंट्स का दर्दा देना वह एना ये जैपुर को डी मिनुष्टर का दर्दा देने का समय चुड़ा है कि आपके मंतले ने एक तर भग्वान दनांती जी के अर्वे जनित थे उन्हेंटी भी है और दूसरा जो कोविट का नाइंटीन का अशर है पुरे देश विश्टर के अंदर उधर मियान में इंदौनों स्रस्तां के बारे में जो आज नहीं सोट पहला होगी वह अपना अपने इस बात प्रपतिक है कि कोविट नाइंटीन के अंदर भी आड़िवेद के क्या भूने का हो सकती है कि आड़िवेद का ट्याद हारे मुल के लिए बहुत प्राशिंग कारत रही है और आज के आड़िवेद स्वर्तां जो जयापूर में है इसका इत्याद एक सुपिच्छितर साथ प्राना है कि बंच्छिवेद के पहले कि अंदर जैपूर में बाइदी के मंदीर में शिल्वाट हुई और फोटीशिस के अंदर राज की आरिवेद मामेजले बनाई है और 76 के अंदर इसको केंदर सरगार ने राज़तान के अंदर इसकी जो टीविडी थी इसका जो रवाव था उसको देखते हो इसको राश्ट्री आरिवेद सर्थान के दरजा दिया तब से लगाता राज़तान में आरिवेद को ले करके जो कुर्वी संब्व होता था लगाता पूरा मत्र दिया जाता था अब जो आपने आज सेटला किया दिविश्टी का उसके बाद में अब यह दिश्टी के रूप में अपना शेलेवर बना पाएगा जिससे चुपाएगी जिसकी सब्सक्राइब आशकता भी इसी मत पादे दिखा रहे थे इसको बढ़ेगा और मैं उम्मिद करता हूं कि राहिस्तान में आलिवेश्ट चिकिस्ता के छिट्र में नेट्वर्किंग हमारी है वो इस शुरुत में बने हुई है कि चार और आलिवेश्ट हो चाहे जुनानी हो हो में परति हो कि राहिस्ता हो जो हो इसको अमेशा राता है सरकार ने मैं तो दिया है और इसी करना को जाने खुशी होगी कि पेस्ता हैれ कि आलिवेश्ट के वो इस्चाह सब्सक्राइब बने हो इसा बने हो कि बने है वो दो में बने हो आलिवेश्ट करने राता है झाल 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 कि और अंतराश्टी एस तरफ भी रातान का जो इंट्रेस्ट्र क्षर है वो सबसे मर्बूद इस्टेक्चर है देश के अंदर इते मैं चाहूंगा इस मोक्य पर निवेदन करना चाहूंगा प्रणामंदी इसे मुझूद है कि दास्तान को राश्ट के आयूस मिश्ण अंत्रगत विजे दर्दा दिया जाए क्योंकि यहां पर आयूस का सफे बड़ा सब्सक्राइब करें तो यहां पर कुछ कमी नहीं है तो यह राश्ट्य आयूस मिश्ण का दर्दा मिलेगा तो यह आज कर जो यह जिम्यूस्टी का फेटला है और मलबूत के शाथ मिश्ण को आकर बढ़ा पाएंगे इसके लाव में दो तीस राव देगे अपनी बात्समा करों कि समय बहुत काम है कि जैग वो कोश्मेटिक एक्ट फोटी का जो है उचको संस्विद्ध करारेद स्टोर संचानर में फार्मेशिस्ट की अनिवाल रिदा की जाए योग प्राकेटिक चिकिस्ता परिश्यस्ट को वेदाने की धरदा देने के लिए के योग यह प्राक सब्सक्राइब के जाए केंद्री आयूस नर्शिंग पईश्र की स्थापना की जाए और साथ में को जमने नारी वेट का बहुत बड़ा महत्र था नारी विज्ञान का अधिकारी परसार किया जाए क्योंकि रारुस्तान उसका बड़ा केंद्र रहे विश्टतिन ने रहे रूची देते हैं योग के अंदर भी आयूस के अंदर भी तुम्होंने विश्राष है कि आने वाले वक्त के अंदर आयूस बनता ले और अधिक प्रवाई तरीकेट से कि इस बनता लेके अंदर जो भी आरिवेद हो हो में पेति हो युनानी हो कि सभी तरह के जो अधिक शेक्टर है उसको मर्बूत करने में राज़तान में भी वो स्यों करेंगे और राष्टान का मैंने कहा कि इसो पिछेतर साल पहले अगर इस्ताब न होई हो राष्ट्रे आर्यवेद स्रस्तान जो आज इस रूप में है तो इसो पिछेतर साल का सब पर बहुत लब सपर होता है और आज तान में सा इसलिए संश्कत को भी और आजवेद को भी तुरसान मिलता रहा है आगे मिलता रहेगा इनी सब्दों के साथ मैं अपनी बात्समात करता हूं धन्यवाद जैंड धन्यवाद आदरनिय मुख्यमंत्री महदई यह भी हमारा सवबाग्य है कि सवसर पर उजरात के माननी मुख्यमंत्री स्री विजयरूपानी जी उपरस्तित है मैं इस सवसर पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए आपको आमत्रित करता हूं आज के समारम में उपस्तित भारत के लोगपुरिय प्रधान्वंत्री जिनोंने विश्व में भारत को प्रतिष्ठा दिये है ऐसे हमारे गुजरात के सपूत आदर्णय प्रधान मंत्री इंदरेंदर भाई मुदी जी, कारिकर में उपस्तित, आदर्णय राजपाल राजस्थान, मान्य कलराज मिश्र जी, गुजरात के राजपाल, आदर्णय आचार्य देवरत जी, केंदरिय मंत्री आदर्णय श्रिपाद नायक जी, गुजरात के नायप मुख्य मंत्री आदर्णय नितिनबाई पटेल, हमारे मंत्री मंदर के सब साथी, यहां के सांसद पुनम माडम जी, भरती बेंद सियाल, आयुष के सेक्रेटरी, चेर्मेन स्री राजेश कोटेचा जी, उपस्तित भाय और बेनों, सबसे पहले गुजरात की जन्ता की ओर से, आदर्णय प्रधान मंत्री मोदी जी और स्रिपाद नायक जी को, गुजरात की हमारी आयुवेद इन्यूवर्सिटी को, जो राश्क्रिय इंपोर्टन्स, लिस्टनल इंपोर्टन्स देने के लिए बहुत-बहुत आभार प्रगट करता हूँ, धन्यबाद भी देता हूँ, आज धन्यबाद की जी पावन अउसर है, कि दिन देवी सक्ति की उनके द्वारा जो समुद्र मंत्र हुआ था, उसमें संक, चक्र, दिविय औुसोधी, अमृत कलस, उसके साथ बगवान धन्यबाद की प्रगट हुए थे, और विराख भी हमारी प्रगवान धन्यबाद की वेदों के उपास देव थे, और उसका उतरन मनुष्य मात्र के दुख निवारन के लिए उनका उतरन हुआ था, और आयुवेद के प्रथम इंस्टुटिट ओब नेशनल इंपोर्टन्स का भी आज उतरन हो रहा है, ये भी हमारी एक खुशी की बात है, परम्पिता ब्रह्मा जिन्होंने सुष्टी रचना के वक्त आयुवेद का स्मरन किया था, आयुवेद के गनान जो पहले भी था, इसलिए स्मरन होता है, और जामनागर उसमें पूर्वा आयुवेद के जो गनान का उनका विरासत और आज नया स्वरूप से समाज के सभी लोगों को आयुवेद की वृद्धी के लिए एक प्रस्तूत होने के लिए जा रहा है, हमें बहुत गवरवा है, आनन्द भी है और मैं फिर से आर्दिक अभिनंदन करता हूँ, वेसे तो आयुवेद का इत्यास हमारे सवराष्ट में गढड़ा और उत्तर गुजात में पाटन में आयुवेद की पाच सालाय थी, और बाद में कोलेज के यूग में जामनागर और भावनागर आजादी के पहले भी आयुवेद की महाविद्या लई की स्थापना हो चुकी थी, और वडोध्रा में देश की प्रत्थम महिला के लिए एक आयुवेद्य कोलेज की प्रात्रम हुआ था और नैंटी सिक्ष एवन में आयुवेद्य इनिवर्सिटी की स्थापना हो भी और उसके बाद देश में बाकी राजियों में भी आयुवेद्य का गठन हुआ आज आयुवेद्य सिक्सा के उपरांद आयुवेद्य की चिकिस्ता के लिए गवर्मेंट और गुजरात ने काफी काम किया जब प्रान मंत्री वाई मुख्य मंत्री थे तभी उन्होंने आयुवेद्य के विकास के लिए और इनिवर्सिटी को आगे बढ़ाने के लिए भी काफ लिए जों संगर्श कर रहे हैं उसमें आयुवेद्य और दोक्टरों आयुवेद्य के सभी लोगों ने एक महतुर्य योगदान भी दिया है यह आयुवेद्य कोलेज का धन्वंत्री मंदीर यानि कि इनिवर्सिटी जो हमारी है एक विसाल मंदिर की तरह महिल और भविया है और यहां प्रथम संस्वधन केंद्र भी यहां से सुरूव आये और देश के आयुवेद्य सेत्र में प्रथम इंस्टिटिट और नेशनल इंपोर्टन के स्वरूप में मात्र लेकिन पूरे गुजरात के लिए एक आनंद और गवरों की बात है और राश्टिय सर पर यह एक इंपोर्टन स्वास्य संस्था जो राजिय की भूमी पर हमेरे यहां हमें प्राप तो हुई है तो स्वाभाविक इनका अधिक्तम लाभ काफी मिलने वाला है विश्व भरके ऐखनानीक एक कार्य करेंगे और गुजरात की जंता को मिलेगा अधिक जंता को मिलेगा और इस जामनाघर के आईउवजेट परिसर में हमारे चारों संस्था आज एक छत्र के नीचे आगई है और आईउबेश संस्था को आईउवेट चिक्ता जगत में एक दिम इनुवर सिटी के नाते हम आगे बढ़ेंगे मुझे यह भी खुशी है कि आयुवेद में हम आगे बढ़ रहे हैं और दुन्या इसका स्विकार कर रही है और यहां से 90 किलोमेटर दूर एम्स का भी राजकोट में जो निर्मान हो रहा है तो यह अरोग्य सत्र में दोनों एक सक्सम संस्थाए भारत सरकार ने गुजरात को भेट के रूप में दिया है भारत सरकार का फिरसे में अभार प्रगट करता हूं और इसके सयोग से आने वाले दिन में गुजरात एक नई उच्छाई और नहीं दिशा प्राप्त करेंगे आयुवेद आउसोदों की मांग पुरे दुन्या में आज हो रही है और गुनवत्ता युक्त आउसदों और साइन्टिपिकली एंडर्समेंट के साथ इस उच्च गुनवत्ता की सिक्सर और यहां से जो चिकस्त और महत्व पुरी दुन्या में प्रधान मंत्री जो जो जिस तरीके से उनको महत्व प्रदान किया ऐसा आयुवत का भी होगा हमारे पुराना पुरान वेद उपनी सद्ध आयुवेद चिकस्षा को पुरी दुन्या में रिकर्ग्नाइजेशन मिलेगा फिर से मैं गुजरात की जनता की और से आज के सुब दिन पर भारत सरकार का अभार प्रगट करता हूं प्रधान मंत्री जी का भी अभार प्रगट करता हूं कि हमारी इस संस्था को अपने नेशनल भारत माता कीजिए तन्यवाद आधनिया मुख्यमंत्री जी इस अवसर पर मुझे यह गोशना करते हुए प्रस्नता हो रही है कि हमें विश्व स्वास्त्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेडरोस ग्रेबेसियस का आईर्यवेद दिवस संदेश प्राप्त हुआ है विश्व के प्रमुख स्वास्त्य संगठन के अध्यक्षक का यह संदेश विश्व भर में आईर्यवेद के बढ़देव वर्चस्व का द्योतक है पिछले दिनों मानिय प्रदानमंत्री जी का विश्व आईवेद संगठन के बीजी के साथ बात हुई थी उसी के बाद उनका यह संदेश प्राप्त हुआ है आईए विश्व स्वास्त्य संगठन के महानिदेशक का वीडियो संदेश सुने आई वीडियों टाली चेंडरा मोरी चेर्थ एकलिष झिर्कोलिज औरेटिस औरेंजे से नमस्टे च्छिशनल शिस्तम अवेड़ें अवेडर और इन थिन एंक एंपर इन एंटेगे इन्ज गाफ़ आटेटगर औरेटों लुन जाने इन प्जितके एंटिवेडना अरियर टेदेड वी इन्याव ए प्रक्राश च्विक झाली निर्नेर मोंच्टी जाने कोडिंटें लुमस्तों को स्विम्स्टे प्रियों कोंड विवर्सब रजिजेश ईुमस्तों कोंडिम तो वितु ए ऐच मन्माराट प्यानस्वाजे चरी कंप औरेजने थे इविधस्वाज हिज लुर्णने है . यह विरमे मेड दा जॉच केुछ जी हम रात है ounce इधीिर किया है . as part of their journey to universal health coverage and help their safer, fairer world. Finally, I wish you a very happy Diwali. I thank you. अब मैं मान्य प्रदान मंत्री जी को आयर्वेज शिक्षन एवों अनुसंतान संस्थान, इंस्टिट्र व्टेचिंग एडिसार्च इन आयर्वेज जामनगर को राश्ट्रिय महत्वक्य संस्थान के रूप में राश्ट्र को समर्पित करने के लिए आमत्रित करता हूं. अब मैं मानी प्रजान मंत्री जी को जामनगर के संस्थान का लुकारपन करने के लिए भी आमत्रित करता हूँ तनिवाद मानी प्रजान मंत्री जी मैं अब मानी प्रजान मंत्री जी को अपने संभोधन के लिए आमत्रित करता हूँ केंद्रियम मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्रिमान स्रिपाद नाई जी राजस्तान के मुख्यमंत्री स्रिमान अशो गहलोज जी गुजरात के मुख्यमंत्री स्रिमान वीजय बहरुपाणी जी राजस्तान के गवनर स्रिमान कलराज जी गुजरात के गवनर स्रिमान आचार्य देवरत जी अन्यस भी मंत्रीगन सामसद गर्ण, विधायक गर्ण, आविर्वेच से जुड़े सभी विद्वाजन, देवी और सजनों आप सभी को धनतेरस भगवान धन्मंत्री की जैन्ती की बहुत बहुत छुपकावनाई धन्मंत्री जीने आरोग्य के देवता माने जाते हैं और आविर्वेच की रचना भी उनके आशिर्वात से हुई है आज के इस पावन दिन आविर्वेच दिवस पर भगवान धन्मंत्री से पूरी मानवजाद की प्रारतना है कि वो भारत समेट पूरी दुनिया को आरोग्य का आशिस दें साथियों इस बार का आविर्वेच दिवस गुजरात और राजस्तान के लिए विशेष हैं हमारे युवा साथियों के लिए भी विशेष हैं आज गुजरात के जामनगर में इंस्टिटूट अब टीचिंग अड रिसर्च इन आयुर्वेदा को इंस्टिटूट अब नेशनल इंपोर्टन्स के रुप में मान्नेता मिली हैं इसी तरह जाइपूर के राष्ट्रिय आयुर्वेद समस्तान को भी डिम्ड उनिवर्सिटी के रुप में आज लोकार्पित किया गया है आयुर्वेद में उच्च शिक्षा, रिसर्च और स्किल डेवलप्मेंट से जुड़े इन बहतरिन समस्तानों के लिए राजस्तान गुजरात के साथ ही पुरे देश को बहुत बहुत बढ़ाई साथ्यों आयुर्वेद भारत की एक विरासत है जिसके विस्तार में पूरी मानवता की भलाई है ये देखकर कीस भारतिये को खुशी नहीं होगी कि हमारा पारंपरिक ज्ञान अब अन्य देशों को भी सम्रुद्द कर रहा है आज ब्राजिल की राष्ट्रिय निती में आयुर्वेद शामिल है भारत अमेरिका सम्मंध हो भारत जर्मनी रिष्टे हो आउश और भारतिये पारंपरिक चिकित सापद्दती से जुड़ा सयोग निरंतर बढ़ रहा है ये भी प्रतेग भारतिय के लिए बहुत गर्व की बात है कि डब्लू एचो ने और अभी डब्लू एचो के मुख्या और मेरे मित्र उन्होंने एक बहुत महत्वपन गोश्णा की है डब्लू एचो ने Global Center for Traditional Medicine इसकी स्थापना के लिए दुनिया में से भारत को चुना है और आप भारत में से दुनिया के लिए इस दिशा में काम होगा भारत को ये बड़ी जिम्मेदारी सौपने के लिए मैं वर्ल्ड हेल्थ और नाशन का विशेश रुप से डब्लू एचे के महा निर्देशक मेरे मित्र डॉक्टर न्ट्रेडोस का भी रद ऐसे आभार व्यक्ता करता हूँ मुझे विश्वास है कि जिस प्रकार भारत फार्मसी अब दो वर्ल्ड इस रूप में उभरा है उसी पकार पारमपारिक चिकित्षा का ये सेंटर भी ग्लोबल वेलनेस का सेंटर बनेगा ये सेंटर दुनिया भर की ट्रेडिशनल मेडिसिन्स के विकास और उनसे जुड़ी रिसर्च को नई बुलंदिया देने वाला साबित होगा साथियों बदलते हुए समय के साथ आज हर चीज इन्टिग्रेट हो रही है स्वास्त भी इससे अलग नहीं है इसी सोच के साथ देश आज इलाज की अलग अलग पध्यतियों के इन्टिग्रेशन सभी को महत्वदेनी की तरफ एक के बाद एक कदम उठा रहा है इसी सोच ने आउश को आईरुवेद को देश की आरोग्य निती हेल्थ पॉलिसी का प्रमूग हिस्सा बनाया है आज हम स्वास्थ के अपने पारंपारी खजाने को सिर्फ एक विकल्प नहीं बलकि देश के आरोग्य का बड़ा आधार बना रहे हैं साथियों यह हमेशां से एक स्थापित सत्य रहा है कि भारत के पास आरोग्य से जुड़ी कितनी बड़ी विरासत है लेकिन यह भी उतना ही सही है कि यह ज्यान ज्यादातर किताबों में सास्त्रों में रहा है और थोड़ा बहुत दादी नानी के नुष्खों में रहा है इस ज्यान को आधुनिक आवश्चताओं के अनुसार विक्सित किया जाना यह बहुत आवश्चत है इसलिए देश में अब पहली बार हमारे पुरातन चिकत वाला ग्यान जो है उस ग्यान विज्ञान को 21 सदी के आधुनिक विज्ञान से मिली जानकरी के साथ भी उसको जोड़ा जा रहा है इंटिग्रेट किया जा रहा है नई रिसर्च की जा रही है तीन साल पहले ही हमारे यहां अखिल भारतिय अरुवेदिक संस्तान के सापना की गई है लेह में सोवा रित्पा से जूड़ी रिसर्च और दूसरे अध्यन के लिए राश्ट्रियस सोवा रित्पा संस्तान विक्सित करने का काम जारी है आज गुजरात और राजस्तान के जिन दो संस्तानों को अपग्रेड किया गया है वो भी इसी सिलसिले का विस्तार है भाई और भेनों कहते हैं जब कद बढ़ता है तो दाइत्व भी बढ़ता है आज जब इन दो महत्वपुन संस्तानों का कद बढ़ा है तो मेरा एक आग्रवी है देश के प्रीमियम आईरुवेदिक संस्तान होने के कारण अब आप और आप सब पर ऐसे पाठ्ठकम तयार करने की जिम्मेदारी है जो इंटरनेशनल प्रक्टिसिस के अनुकूल और विज्ञानिक मानकों के अनुरूप हो मैं सिक्षा मंत्रा लए और UGC को भी आग्रे से कहूंगा कि आयूर भावतिकी और आयूर रथायन सात्र जेसे विशयों को लेकर नई संभावनाओं के साथ काम किया जाए इससे रिसर्च को जादा से जादा बढ़ावा देने के लिए इंटिग्रेटेड डॉक्टरल और पोस्ट डॉक्टरल केरुकुलम बनाने के लिए काम किया जा सकता है आज मेरा देश के प्राइवेट सेक्टर हमारे स्टार्ट अप से उनसे भी एक विश्यस आग रहे है देश के प्राइवेट सेक्टर नए स्टार्ट अप्स को आईवेट की ग्लोबल डिमान को स्टडी करना चाहिए और इस सेक्टर में होने वाली ग्रोथ में अपनी हिस्सेदारी सुनिशित करनी चाहिए आईवेट की लोकल शक्ति के लिए आपको दुनिया भर में भोकल होना है मुझे विश्वास है कि हमारे साजा प्रयासों से आईशी नहीं बल्कि आरोग्य का हमारा पूरा सिस्टिम एक बड़े बड़लाव का साक्षी बनेगा साथियों आप भली भाती ये भी जानते हैं कि इसी साल सौंसत के मौन्सुन सत्र में दो एतियासिक आयोग भी बनाए गए हैं पहला नेशनल कमिशन फर इनियन सिस्टिम सब मेडिसिन और दूसरा नेशनल कमिशन फर होम्योप्रथी यही नहीं नई राष्ट्रिय सिक्षान निती में भी भारत की मेडिकल एजुकेशन में इन्टीग्रेशन की एपरोज को प्रोस्थाइड किया गया है। इस पॉलिसी की भावना है कि एलोप्रेटिक एजुकेशन में आयुरुवेद की बेसिक जानकारी जरूरी हो और और आयुवेदिक एजुकेशन में एलोपेथिक प्रक्टिसित की मूल जानकारी जरूरी हो। ये कदम आयूश और भारतिय पारमपारित चिकित्सा पद्ददी से जूरी शिक्षा और विसर्च को और मजबुत बनाएंगे। साथियों 21 सदी का भारत अब टुकड़ों में नहीं होलिस्टिक तरीके से सोचता है। हेल्ट से जुड़ी चुनोतियों को भी अब होलिस्टिक एप्रोच के साथ उसी तरीके से ही सुल्जाया जा रहा है। आज देश में सस्ते और प्रभावी इलाज के साथ साथ प्रिवेंटिव हेल्ट केर पर वेलनेस जादा फोकस किया जा रहा है। आचारिय चरख ने भी कहा है। स्वस्तत से स्वास्त रक्षणम आतुरच्य विकार प्रशमनच यानि स्वस्त व्यक्ति के स्वास्त की रक्षा करना और रोगी को रोग मुक्त करना ये आविर्वेर के उद्देश है। स्वस्त व्यक्ति स्वस्त ही रहे। इसी सोच के साथ ऐसे हर कदम उठाए जा रहे हैं जिससे बिमार करने वाली स्थीतिया दूर हो। एक तरफ साफ सफाई, स्वच्छता, सौचालय, साफ पानी, धुवा मुक्तर सोई, पोशन इन सभी पर ध्यान दिया जा रहा है। तो वही डेड़ लाग हेल्थ और वैलनेस सेंटर्स हिंदुस्तान के कौने कौने में तैयार किये जा रहे हैं। इन में विशेश तोर पर साड़े मारा हजार से जादा आयूस्ट वैलनेस सेंटर्स पूरी तरह आयूरवेद को समर्पित हैं, आयूरवेद से जुड़े बन रहे हैं। साथियों, वैलनेस का ये भारतियर दर्शन आज पूरी दुनिया को आकरसित कर रहा है। कोरोना के इस मुश्किल समय ने फिर दिखाया है कि हेल्थ और वैलनेस से जुड़ी भारत की ये पारंपारिक विद्या कितनी कारगर हैं। जब कोरोना से मुकाबले के लिए कोई प्रभावी तरीका नहीं था, तो भारत के घर घर में हल्दी, दूद और काड़ा जैसे अनेक इमिनिटी बुष्टर उपाय बहुत काम आए। इतनी बड़ी जनसंग्या, इतनी गनी आबादी और ऐसा हमारा देश अगर आज संबली हुई स्थिति में हैं, तो उसमें हमारी इस परंपरा की भी एहम भूमी का रही है। साथियों, कोरोना काल में पूरी दुनिया में आउरुवेदिक प्रोडक्स की मांग तेजी से बढ़ी है। बीते साल की अपेक्षा, इस साल सितंबर में आउरुवेदिक उत्पादों का निर्यात लगभग डेड़ गुना करीब करीब 45 प्रतिशत बढ़ा है। यही नहीं, मसालों के निर्यात में भी काफी बढ़ोत्री दर्ज की गई है। हल्दी, अद्रक, ऐसी चिंजे जो इमिनिटी बुस्तर मानी जाती हैं, उनका निर्यात अचानक इस तरह बढ़ना ये दिखाता है कि दुनिया में आउरुवेदिक समाधानों और भारतिय मसालों पर विश्वास कितना बढ़ रहा है। अब तो कई देशों में हल्दी से जुड़ी विशेश पेप्रदार्सों की भी प्रचलन बढ़ रहा है। आज दुनिया के प्रतिष्टित मेडिकल जर्नल्स भी आउरुवेदि में नई आशा, नई उमीद देख रहे हैं। साथियों, कोरोना के इस काल में हमारा फोकस सिर्फ आयूवेदि के उपयोग तक ही सिमित नहीं रहा। बलकि इस मुश्किल गड़ी का इतमाल आयूश से जुड़ी रिसर्च को देश और दुनिया में आगे बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। आज एक तरफ भारत जहां वैक्सिन की टेस्टिंग कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ कोविड से लड़ने के लिए आयूवेदिक रिसर्च वर्भी इंटरनेशनल कॉलोबरेशन को तेजी से बढ़ा रहा है। अभी अभी हमारे साथी श्रिपाज जी ने बताया कि इस समय सो से जादा स्थानों पर रिसर्च कर रही है। यहाँ दिल्ली में ही अखिल भारतिय आयूवेर समस्तान ने जैसा अभी आपको विस्तार जे बताया गया, दिल्ली पुलिस के असी हजार जवानों पर इम्मिनुटी से जुड़े रिसर्च की है। यह दुनिया की सबसे बड़ी ग्रुप स्टड़ी हो सकती है। इसके भी उत्सा अजनक प्रणाप देखने को मिले हैं। मोटे अनाज यानि मिलेट्स का उत्पादन बनाने के लिए आज किसानों को प्रोथ्षाइद किया जा रहा है। यही नहीं गंगाजी के किनारे और हिमालई छेत्रों में और्गेनिक उत्पादों को बढ़ावा दिया जा रहा है। आईवेट से जुड़े हुए पैड पौदे लगाने पर बल दिया जा रहा है। कोशिज यह हैं कि दुनिया की वेलनेस में भारत जादा से जादा कंट्रिबूट करें। हमारा एक्सपोर्ड भी बढ़े और हमारे किसानों की आए में भी बढ़ोत्री हो। आईश मंतराले इसके लिए एक व्यापक योजना पर काम कर रहा है। आपने भी देखा होगा कि कोवीड माहमारी शुरू होने के बाद। आयरुवेदिक जड़ी पुटियां जैसे अस्वगंदा, गिलोई, तुलसी, आदी की किमतें इसलिए बढ़ी क्योंकि मांग बढ़ी। लोगों का विश्वात बढ़ा, मुझे बताया गया है कि इस बार अस्वगंदा की किमत पिछले साल के मुकामले दो गुनी से भी जादा तक पहुँची है। इसका सीधा लाब इन पौधों, इन जड़ी बुटियों की खेती करने वाले हमारे किसान परिवारों तक पहुँचा है। हाला कि अनेक जड़ी बुटियां हैं जिनकी उपयोगिता के बारे में अभी भी हमारे हाँ जागरुकता और बढ़ाने की जरूरत है। ऐसे लगभक पचांस अउसद्य पहुदे हैं जिनकी सबजियां और सलात के रुप में खुब उपयोगिता है। ऐसे में क्रिशि मंत्रा ले हो, आयुष मंत्रा ले हो या फिर दूसरे विभाग हो। सभी के संयुत प्रयासों से इस खेत्र में बड़ा परिवर्तन आ सकता है। साथियों, आयुवेश से जुड़े इस पूरे इकोसिस्टिम के विकास में, देश में, हेल्थ एन वेलनेस से जुड़े तूरिजम को भी बढ़ावा मिलेगा। गुजरात और राजस्थान में तो इसके लिए असीम संभावनाएं भी हैं। मुझे भी स्वास है कि जामनगर और जैपूर के ये दोनों संसाथ इस दिशा में भी लापकारी सिद्ध होंगे। एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत बशाई। आज छोटी दिवाली हैं, कल बड़ी दिवाली हैं, आपको आपके परिवार को भी मेरी तरब से इस दिपावली के पावन पर्व की अनेक अनेक शुब कामनाएं हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। झाल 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 झाल